वो सात संकेत कौन से हैं जो भगवान हमको देते हैं कि हमारी पूजा पाठ भगवान तक पहुँच रही है या भगवान हमसे खुश हैं। दोस्तों, हम लोग इस भाग दौड़ में बिल्कुल नहीं समझ पाते हैं कभी-कभी छोटे-छोटे संकेतों को, लेकिन ईश्वर हमें संकेत ज़रूर देते हैं। तो आज का मेरा वीडियो यही इसी पर है कि उन संकेतों को कैसे समझें। जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? ईश्वर जो संकेत देते हैं उनको हम कैसे समझें। दोस्तों कभी-कभी लोग कहते हैं कि शकुन अपशकुन कुछ नहीं होता, लेकिन मैंने पढ़ा है कि ज्योतिष शास्त्र में इसका पूरा वर्णन है कि शगुन क्या होते हैं, अपशगुन क्या होते हैं। तो क्योंकि रामचरितमानस जी में आप पढ़ेंगे या रामायण में भी पढ़ेंगे तो शगुन अपशगुन की बात है कि कैसे उनका बाईं आँख, माता सीता की बाईं आँख फड़कती है, कैसे मतलब औरत की बाईं आँख और आदमी की दाईं आँख, औरत की बाईं आँख अच्छी होती है और आदमी की दाईं आँख फड़के तो अच्छी होती है। तो लोग कहते हैं कि हम नहीं मानते इन सब चीज़ों को, लेकिन जो नहीं मानेगा शायद उसको कुछ नहीं मिलेगा इसका रिजल्ट, लेकिन जो मानता है अवेयर हो जाएगा। मतलब अगर आपको पता है कि मेरी आँख फड़क रही है, आप थोड़ा सा अवेयर हो जाओगे कि भाई ध्यान से, है ना। ये इसीलिए मिलते हैं ये संकेत, कोई डराने के लिए नहीं मिलते हैं। बट अगर पता लग गया कि कुछ गड़बड़ हो सकती है तो आप कम से कम अवेयर रह करके उसको कुछ हद तक कम कर सकते हैं। तो दोस्तों वो सात संकेत कौन से हैं कि आपके भीतर दैवीय शक्तियां जागृत हो रही हैं या भगवान आपके बिल्कुल नियर आ रहे हैं। तो आज इस वीडियो में उन शक्तियों की बात करूंगी। दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरा वीडियो देखेगा देखिएगा। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें और लाभ लें। तो दोस्तों वो कौन से सात संकेत हैं, उसमें सबसे पहला संकेत है ब्रह्म मुहूर्त में जागना। दोस्तों यदि आप अपने आप बिना किसी अलार्म लगाए हुए या खुद ही आपकी नींद चार बजे उठ जाती है या सुबह पाँच बजे उठ रही है, आप चाहे रात को कितने बजे सो रहे हैं इस पर निर्भर नहीं है, लेकिन सुबह आप ठीक पाँच बजे उठ रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि कोई दैवीय शक्ति है जो आपके आसपास है और वो आपका कुछ भला करवाना चाहती है। दोस्तों ये हमेशा नहीं होता है, कभी-कभी हम सोचते हैं हमें सुबह उठना है, लेकिन हम बहुत देर तक सोते रह जाते हैं, उसके बाद बहुत बुरा लगता है कि हम सुबह क्यों नहीं उठे, या उठते समय हमें आलस होता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हम अपने आप ही ऐसे जागते हैं जैसे अब बिल्कुल सोने का मन नहीं है। तो ब्रह्म मुहूर्त में जागना तो वैसे भी बहुत अच्छा होता है। अगर आप जाग रहे हैं तो आप ध्यान लगाएं, मेडिटेशन करें, भगवान का ध्यान लगाएं, भगवान मंत्र जाप करें, लेकिन इस समय को ऐसे ही ना जाने दें। तो पहला संकेत ब्रह्म मुहूर्त में अगर आप जागने लगे तो समझिए कि कोई दैवीय शक्तियां आपके कि दोस्तों जब भी आप कोई मेडिटेशन करने लगे, ध्यान करते हैं या साधना या मंत्र जाप करते हैं तो आपके शरीर में कहीं कहीं पेन शुरू हो जाता है।
दूसरा है सात।
दोस्तों हम घबरा जाते हैं, हम कहते हैं नहीं नहीं मेरे बस का तो नहीं हो रहा क्योंकि मेरे शरीर में दर्द हो रहा है। तो दोस्तों वो दर्द इसलिए होता है कि जो आपकी मंत्र की शक्ति से जो आपके चक्रा जागृत होते हैं तो वो जागृत होने से वो जो एनर्जी उनमें आती है वो उस पर टक्कर मारती है, जिसकी वजह से दर्द होता है। या फिर ऐसा भी कहा जाता है कि आपकी जो नेगेटिव कर्मा होंगे वो तो रिजल्ट देने के लिए तैयार रहते हैं आपको, लेकिन अगर आप क्या मंत्र जाप कर रहे हैं, आप ध्यान कर रहे हैं तो वो आपके उसमें बाधा भी डालते हैं।
इसलिए उस पर ध्यान न दे करके अपना मंत्र जाप और बढ़ा दें, यानी अपना मेडिटेशन और बढ़ा दें, तो दैवीय शक्तियाँ जागृत हो जाती हैं। और अगर आप उस डर से, उस डर से कि मुझे दर्द हो रहा है मैं नहीं करूँगी, तो फिर आप वैसे ही रह जाओगे जैसे पहले थे। तो अब आपको चाहिए कि दर्द हो चाहे कुछ हो, हमको मंत्र जाप करना है, उससे अपनी एनर्जी को बढ़ाना है, अपने सात चक्रों में एनर्जी लेवल को बढ़ाना है, ताकि दैवीय शक्तियाँ आपके ऊपर कृपा करें और आपकी जितनी भी समस्याएँ हैं वो सब सॉल्व हो जाएं और आप आगे बढ़ें आध्यात्मिक राह पर। है, जब आप पूजा कर रहे हैं, पाठ कर रहे हैं या आप ध्यान कर रहे हैं तो आपको उबासियाँ आने लगी। उबासियाँ ध्यान भटकाती हैं। उबासियाँ कभी भी किसी को भी आएंगी तो आदमी आलस करता है, जो काम कर रहा है फिर उसको नहीं करता है। तो ध्यान रखो कि प्रभु की कृपा हो रही है, लेकिन उबासी इसलिए आ रही है कि कोई नेगेटिव कर्म आपको रोक रहा है कि ये मत कर, तू उठ जा यहाँ से, उठ फटाफट, है ना। तो कभी-कभी ऐसे भी होता है, तो आपको ध्यान रखना है। अगर उबासी भी आ रही है तो कोई दिक्कत नहीं, आप पानी रखो, पानी पियो, लेकिन बैठे रहो। और अगर आप साधना करते हैं, मेडिटेशन करते हैं तो मेडिटेशन से मत उठो। अगर आप मंत्र जाप करते हैं तो और मंत्र जाप बढ़ा दो ताकि आप डिस्ट्रैक्ट ना हो। तो दोस्तों ध्यान रखना है कि उबासी आ रही है तो क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, ईश्वर आपके नियर पास में आ रहे हैं, लेकिन उबासी आने से जो नेगेटिव कर्म है वो आपको डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो आप उसका ध्यान ना करें, आप सिर्फ भगवान का ही ध्यान करें। मतलब कितने डेडिकेशन से आप कर रहे हैं इसका असर होता है। चौथे नंबर पर है दोस्तों, यदि आपके दीपक पर फूल बनता है तो देखिए दीपक क्या है, एक बाती जलती रहती है, लेकिन हमेशा नहीं बनता है। कभी-कभी आपने कोई अनुष्ठान शुरू कर रखा है, आपने कोई दस दिन, ग्यारह दिन का, पाँच दिन का, इक्कीस दिन का कोई अनुष्ठान करा हुआ है और अखंड दिया है, तो उस पर एक फूल बनता है। फूल के साथ साथ कभी-कभी कोई आकृति भी बनती है। अगर आप उसको बहुत ध्यान से देखोगे तो उस अग्नि में आपको आकृति दिख सकती है कि कौन से देवता की आपके ऊपर कृपा हो रही है। तो यदि आपके दीपक में फूल बन रहा है तो आप समझिए कि आपकी पूजा, आपकी, आपका पाठ, आपका ध्यान, मेडिटेशन, मंत्र जाप भगवान तक पहुंच रहा है, बहुत शुभ होता है। अगर आपके दिए में फूल बन रहा है तो इसका ध्यान रखें। अगर आप बहुत ध्यान लगा के देखेंगे तो उस फूल में आपको उस भगवान की प्रतिमा भी दिखने लगेगी, क्योंकि ईश्वर आते हैं अग्नि के द्वारा ही। अगर आपको ईश्वर को कुछ खिलाना है तो आप कैसे खिलाएंगे? आप अग्नि को अर्पित करेंगे तो वो ईश्वर तक पहुंचता है। दोस्तों ऐसे कहते हैं कि ऐसे में भगवान देखेंगे, आंखों से भी खाते हैं, लेकिन ज़्यादा सही अगर तरीका भगवान को खिलाने का है तो आप भगवान जिस ईश्वर को, जिस भगवान को आप खिलाना चाहते हैं उनका नाम लेकर के अग्नि में अर्पित करें तो अग्नि से वो ईश्वर तक जरूर पहुंचता है। हम लोगों में तो पहले ज़माने में कुछ भी जब बनाती थी, मुझे ध्यान है मेरी मम्मी कुछ भी बनाएगी तो पहली पकौड़ी होगी जो भी होगी वो पहला चूल्हे पे रखा जाता है अग्निदेव के लिए।
और अब तो लोग बहुत भूल गए हैं इन सब चीज़ों को करना, लेकिन कुछ लोगों में संस्कार है तो वो अभी भी करते हैं। <clears throat> कि सबसे पहली चीज़ हम अग्नि को समर्पित, आपने अग्नि को समर्पित कर दिया, फिर कहीं और समर्पित करने की ज़रूरत ही नहीं है। सभी देवताओं के पास वो अग्नि के माध्यम से पहुँच जाता है। तो दीपक की लौ में, दीपक की लौ में जो फूल बनता है, मतलब आपके इष्ट आपको आशीर्वाद दे रहे हैं कि आपकी पूजा पाठ सफल हुई, तो इस तरह से उसमें वो फूल बनता है, उसको ऐसे वैसे ना समझें। तो उससे आपको संकेत माने भगवान का, उस इष्ट का, कि मेरे तक तुम्हारी पूजा पहुँच गई है। तो दोस्तों ये भी एक संकेत होता है जब आपके ऊपर आशीर्वाद होता है देवताओं का। अगला संकेत है दोस्तों कि नींद आना, झोंके आना। कभी-कभी क्या होता है, आप ध्यान में बैठते हैं, मेडिटेशन में आपको नींद आ जाती है, तो या फिर आप मंत्र जाप कर रहे हैं, माला जप रहे हैं, लेकिन आपके हाथ से फटक से माला छूट जाती है। तो उस स्थिति में क्या होता है कि मन क्या, देह का भान मन का छूट जाता है, वो किसी दूसरे लोक में पहुँच जाता है। वो स्थिति बहुत अच्छी स्थिति होती है। अगर आपको नींद भी आ रही है तो समझ लीजिए कि मन शांत हो रहा है, तभी आपको नींद आ रही है, तो वो भी एक बहुत अच्छा संकेत है। आप ये ना समझें कि मुझे नींद क्यों आ रही है, या कई बार माला जप कर रहे हैं और हाथ से माला छूट गई तो आप पता नहीं क्या होने वाला है। वो अच्छा हो रहा है, आपका मन शांत हो रहा है और देह के भान से हट रहा है, मन देह की भान से हट के ईश्वर की तरफ, अपने घर की तरफ को देख रहा है। तो ये बहुत अच्छा सिम्टम है कि आपको कभी-कभी पूजा में नींद भी आए। तो वो, वो जो आपको दो सेकंड, तीन सेकंड या कभी-कभी लोग एक दो मिनट तक भी ऐसी नींद में ही हो जाते हैं, तो वो नींद आपकी पाँच-पाँच घंटे की नींद की बराबर होती है। तो दोस्तों ये वाला संकेत भी होता है कि दैवीय शक्तियाँ आपके ऊपर कृपा कर रही हैं या दैवीय शक्तियाँ आपके भीतर जागृत हो रही हैं। अगला संकेत है दोस्तों, कभी-कभी शरीर में अजीब सी झुंझुनाहट सी होती है, ऐसा लगता है जैसे कुछ कीड़े से रेंग रहे हों आपके, कहीं पर ऐसे लगता है कुछ सरसराहट सी हो रही है, या फिर कभी-कभी ऐसा लगता है पूजा में ऐसा लगता है किसी ने हाथ, हाथ फेर दिया है, या आपने अगर पल्लू रखा हुआ है तो वो पल्लू सरक जाता है। तो ये जो छोटे-छोटे संकेत हैं ये भी हमारे इष्ट हमको आशीर्वाद के रूप में देते हैं। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों, अब कभी-कभी हमें लगता है हमारे आसपास कोई है, लेकिन कभी-कभी ऐसे लगता है कोई है लेकिन हम डरते हैं, तो समझ लो वो कैसी शक्तियाँ हैं, वो अच्छी शक्तियाँ नहीं है। लेकिन आपको लगता है कोई हमारे आसपास है लेकिन उससे आपको डर नहीं लगता है, बल्कि अच्छा लगता है। आपको लगता है कि मुझे कोई देख रहा है या कोई मेरे आसपास है, तो आपको महसूस हो जाता है, क्योंकि आपका ओरा है, आपकी एनर्जी है, एनर्जी बॉडी में कोई एंटर कर रहा है तो आपको मालूम हो जाता है। लेकिन अच्छी एनर्जी है तो आप डरते नहीं हैं, और अगर कभी बुरी एनर्जी आपके आसपास है उसका भी आपको अंदेशा हो जाता है कि जैसे कोई किसी ने अभी ऐसे छेड़ के कोई गया है या कई बार पल्लू ऐसे खींच लिया है। तो इस तरह के बहुत सारे संकेत होते हैं। आप जितना प्रकृति के साथ रचे बसे रहोगे ना तो आपको ये संकेत ज़रूर महसूस होंगे। दोस्तों जितनी गहराई से आप ईश्वर से कनेक्ट होंगे तो आपको ये सारे संकेत भी पता लगेंगे, क्योंकि वो देते हैं हमको संकेत। <clears throat> उन संकेतों को समझना चाहिए, लेकिन तभी जब हम उतनी दृष्टि, बिल्कुल हमारी दृष्टि कीन हो, एकदम हम ऑब्जर्वर हो हम कि ये क्या हो रहा है हमारे साथ। तो दोस्तों ये हो जाता है कई बार हम कहते हैं अरे कुछ नहीं था बस हो गया, तो वो तब वो तब है जब हम अच्छी तरह से कनेक्ट नहीं हुए हैं। तो दोस्तों ये संकेत थे जो हमें बताते हैं कि हमारे ऊपर किसी दैवीय शक्ति का आशीर्वाद मिल रहा है, यानी कि कोई दैवीय शक्तियाँ हमारे ऊपर जागृत हो रही हैं या हमारे चक्रास जागृत हो रहे हैं। और दोस्त, दोस्तों देखो, जो हमारे शरीर में सात चक्र हैं, उन चक्रों में एनर्जी होती है, लेकिन जब भी आपको इतना पता होगा कि जब भी किसी में एनर्जी डाली जाती है तो उसमें वाइब्रेशन ज़्यादा हो जाता है। तो वही वाइब्रेशन, जब वाइब्रेशन उनमें बढ़ जाता है तो उसी वाइब्रेशन की बढ़ने की वजह से कभी-कभी हमारी बॉडी में किसी पर्टिकुलर पार्ट में पेन भी हमें महसूस होता है। दो चक्रों के बीच में कभी-कभी हमें वो पेन महसूस होता है, लेकिन उसे घबराना नहीं चाहिए और उसके, उससे अपने ध्यान साधना को कभी छोड़ना भी नहीं चाहिए। मंत्र जाप को बढ़ा देना चाहिए कि ये मेरे अच्छे के लिए हो रहा है, कि मुझे इसको और करना है। तो दोस्तों आपको जानकारी कैसी लगी? Thank you for watching.